आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। भारत के औषध महानियंत्रक ने कोविड के दो टीके कोविशील्ड और कोवैक्सीन के सीमित उपयोग की अनुमति दी। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने दो मंत्रियों तुलसीराम सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत को पद और गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वालों को कड़ी सजा देने बनेगा कानून। प्रदेश में बर्ड फ्लू की संभावना को देखते हुए पशुपालन विभाग ने जारी की एडवाइजरी। और अच्छी खबर में आप सुनेंगे आदिवासी बहुल उमरिया जिले की ग्रामीण महिलाओं की आत्मनिर्भरता की कहानी। अब समाचार विस्तार से। भारत के औषध महानियंत्रक ने आपात स्थिति में कोविड के दो टीकों, भारतीय सीरम संस्थान के कोविशील्ड और भारत बायोटेक के कोवैक्सीन के सीमित उपयोग की अनुमति दे दी है। भारत के औषध महानियंत्रक वीजी सोमानी ने आज इन दोनों टीकों को अनुमति देने की घोषणा की। औषध महानियंत्रक ने बताया कि दोनों टीके के आपात उपयोग की समिति की सिफारिश के बाद केंद्रीय औषध मानक नियंत्रक संगठन ने स्वीकृति प्रदान की है। श्री सोमानी ने बताया कि कोवैक्सीन का चरण तीन का परीक्षण भारत में पच्चीस हजार आठ सौ स्वयंसेवियों पर किया गया था और आज की तारीख तक देश में बाईस हजार पांच सौ लोगों का टीकाकरण किया जा चुका है और अब तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार इस वैक्सीन को सुरक्षित पाया गया है। मध्यप्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने आज नवनियुक्त मंत्री तुलसीराम सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत को पद और गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराई। मंत्रिमंडल विस्तार शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन राजभवन के सांदीपनि सभागार में किया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित मंत्रिमंडल के कई सदस्य उपस्थित थे। तुलसीराम सिलावट उपचुनाव में इंदौर जिले के सांवेर और गोविंद सिंह राजपूत सागर जिले के सुरखी विधानसभा सीट से विजयी हुए हैं। उधर शिवराज कैबिनेट में मंत्री इमरती देवी और राज्य मंत्री गिर्राज दंडोतिया के इस्तीफे मंजूर कर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। उपचुनाव हारने के बाद दोनों नेताओं का मंत्री पद से इस्तीफा छह महीने का कार्यकाल पूरा होने के बाद स्वीकार किया गया। जस्टिस मोहम्मद रफीक ने आज मध्यप्रदेश के उनतीसवें चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली। उन्हें राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने राजभवन में पद की शपथ दिलाई। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित कई जज मौजूद रहे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि सरकार जल्द ऐसा कानून बनाएगी जिसमें सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वालों को कड़ी सजा के साथ ही उनकी प्रॉपर्टी राजसात करने का प्रावधान होगा। आज भोपाल में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के निवास पर पत्रकारों से चर्चा में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि पत्थरबाजी करने वाले समाज के दुश्मन हैं। ऐसे लोगों को सख्त सजा देने के लिए कानून बनाने के निर्देश अफसरों को दे दिए गए हैं। दरअसल नीमच, उज्जैन और मंदसौर में पिछले दिनों पत्थरबाजी की घटनाएँ हुई थी।
डिंडौरी के प्रधान वैज्ञानिक जवाहरलाल नेहरू कृषि अनुसंधान केंद्र डॉक्टर ओपी दुबे ने कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के लिए चलाए जा रहे जन आंदोलन को समर्थन देते हुए लोगों से गाइडलाइन का पालन करने की अपील की है।
इसमें जो शासन के द्वारा निर्देशित गाइडलाइन है, बार बार हाथ धोना, सैनिटाइजर का उपयोग करना, मास्क का उपयोग करना, तो इस प्रकार की जो गाइडलाइन है समय समय पर इनका उपयोग यदि करता रहे तो निश्चित ही ये इससे बचाव किया जा सकता है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में बर्ड फ्लू की संभावना को देखते हुए पशुपालन विभाग ने एडवाइजरी जारी कर दी है, जिसके बाद वन विभाग ने प्रदेश के सभी संरक्षित वन क्षेत्रों में सतर्कता बरतने के निर्देश जारी किए हैं। प्रबंधन से कहा गया है कि क्षेत्र के सभी जलाशयों की लगातार निगरानी करें। किसी भी पक्षी में बर्ड फ्लू के लक्षण दिखाई देने पर तुरंत स्थानीय पशु चिकित्सकों की मदद से सैंपल लेकर जाँच के लिए भेजें। उल्लेखनीय है कि इंदौर के एक कॉलेज में मृत मिले कौवों में बर्ड फ्लू का वायरस मिलना पाया गया। पशु चिकित्सा विभाग ने राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान भोपाल से कौवों के शव का परीक्षण कराया था। इसके बाद पशुपालन विभाग ने अलर्ट जारी किया है। अच्छी खबर में सुनिए आदिवासी बहुल उमरिया जिले की ग्रामीण महिलाओं की आत्मनिर्भरता की कहानी पर हमारे संवाददाता संतोष गुप्ता की खबर पर आधारित ये रिपोर्ट। अच्छी खबर में हम हर रविवार आपको रूबरू कराते हैं किसी भी इलाके की उस खबर से जो जागरूकता के साथ समाज को दिशा दिखाने में सहायक होती है।
Madhya Pradesh के आदिवासी बहुल उमरिया जिले की ग्रामीण महिलाएँ अपने हुनर से प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के दिए गए मंत्र वोकल फॉर लोकल को चरितार्थ करती नजर आ रही हैं। ग्रामीण आजीविका मिशन के स्वयं सहायता समूह से जुड़ी इन महिलाओं को बाँस से विभिन्न प्रकार की कलाकृतियाँ बनाना सिखाया जा रहा है। इनकी बनाई गई कलाकृतियों को स्थानीय बाजार भी उपलब्ध कराया जा रहा है। प्रशिक्षण लेने वाली गिरिजाबाई और इंदाबाई बताती हैं कि समूह से जुड़कर उन्हें हौसला मिला है।
मैं से कुछ नहीं बनता था साहब तो मैं आया तो फिर डोलची सीखी हूँ, टिफिन सीखी हूँ और एक मंदिर सीखी हूँ।
इंदा बाई बेन उमरिया बकेली की हूँ, विकास खंड मानपुरा, जिला उमरिया है। वहाँ के रहने वाली हूँ। जो बने बाँस के बर्तन वहाँ बना रही थी, सूपा, जऊआ, टोकनी, तो बाँस ज़्यादा लगते थे, पैसे की आमदनी कम हो रही थी, इसलिए मैंने यहाँ उपस्थित हूँ। ट्रेनिंग में एक तारीख से आकर तेरह तारीख तो यहाँ मैंने ट्रेनिंग दी, सब कुछ सब सीखी, पंखा, टोपा, सुराही और मटके, नई नई चीज़ें ऐसी सीखी हूँ जिसमें मेरे को फ़ायदा होगा और बाँस कम लगेंगे।
स्टेट बैंक ऑफ INDIA का स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत महिलाओं को 12 दिन का प्रशिक्षण देता है। उमरिया में ग्रामीण आजीविका मिशन के समन्वयक नीरज परमार बताते हैं कि प्रशिक्षण से यह पारंपरिक कार्य महिलाओं के लिए आमदनी का जरिया बन गया है।
आज जो देख रहा हूँ मैं ये महिलाओं में कितना सुधार है। आगे पिछले तेरह दिन पहले ये महिलाएँ यहाँ प्रशिक्षण लेने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन आज ये महिलाएँ यहाँ से जाने के लिए सोच रही हैं कि हम जाएँ कि ना जाएँ। यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और इनका पूरा प्लान होगा मेरे पास कि किस तरह इनको इनकम होगा, इसकी व्यवस्था हमने कर रखी है। ताला जो पार्क है वहाँ पे महिलाओं का पूरा उत्पाद जो भी बनाएँगे वो वहाँ पे रखी जाएगी और इनको जो भी इनकम होगा वो इनका होगा।
उमरिया में बांस शिल्प से बनी कलात्मक वस्तुएँ न सिर्फ महिलाओं को आत्मनिर्भर बना रही हैं, बल्कि मध्य प्रदेश के पारंपरिक शिल्प कौशल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक नई पहचान भी दिला रही हैं। पूजा पीवर्धन, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
बात मौसम की। पश्चिमी विक्षोभ के फिर से सक्रिय होने से आज प्रदेश के कई हिस्सों में बादल छाए रहे। इससे हवा का रुख भी बदल गया है। हमारे श्योपुर संवाददाता ने बताया है कि जिले में कल रात गिरे ओलों से हुए नुकसान का आकलन करने आज जिला प्रशासन की टीम प्रभावित गाँव में पहुँची। उधर जबलपुर में बादल छाए रहने की वजह से लोगों को ठंड से थोड़ी राहत मिली है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। गुना में प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत शहरी क्षेत्र के पथ विक्रेताओं को दस हजार रुपए का ऋण वितरण करने विशेष शिविर का आयोजन किया गया। सागर संभाग के आयुक्त मुकेश शुक्ला ने पन्ना प्रवास के दौरान जिला चिकित्सालय का निरीक्षण किया और रायसेन जिले में विकासखंड स्तरीय रोजगार मेले का आयोजन आज जनपद पंचायत ओबेदुल्लागंज के सुल्तानपुर में किया गया। मेले में 355 युवक और युवतियों ने पंजीयन कराया। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। भारत के औषध महानियंत्रक ने कोविड के दो टीके कोविशील्ड और कोवैक्सीन के सीमित उपयोग की अनुमति दी। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने दो मंत्रियों तुलसीराम सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत को पद और गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वालों को कड़ी सजा देने बनेगा कानून। प्रदेश में बर्ड फ्लू की संभावना को देखते हुए पशुपालन विभाग ने जारी की एडवाइजरी। और अच्छी खबर में आपने सुनी आदिवासी बहुल उमरिया जिले की ग्रामीण महिलाओं की आत्मनिर्भरता की कहानी। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।